कि हमें पून करके आए गड़ी सराव निकल जाते हैं बड़नोलिस थ्योरण आज यही है कि वह बहुत भयानक और बड़ी थ्योरण होती है बड़ी पॉपलर भी है लोगों के बीच में कंसेप्ट अगर आपका सही नहीं रहा तो आप बहुत धेला जाएंगे इस वह बर्नोल कहती है जरा सुनियेगा जोसी में उटार फ्रद भी थ्यू प्रेशाट पुलाया इंगे उलगी कहा कि किसी बहते हुए लिक्विड पाइस में कि तीनो ए्नर्जी तो यानि पूटेशल नर्धी युणिटीड वॉलुम की काइनेटिक नर्धी that करें तस्टम हमेशा कॉंस्टेंट होता है यह यह बर्णोनिक स्टेट्मेंट है कि आज पिए किसी जगह पर यूनिट वॉलुम की एक आंकाय में तीनों पायोग यानि पैसर नर्धी काईनेटिक इनर्जी और पॉटेंशल इसमें यूरेंट वॉलियूम बोला गया है वैसे काईनेटिक इनर्जी वोती हाफ यमवी स्कॉर्ण लेकिन वालिम अगर यूरेंटि हो तो नीची वालिम डिवाइट करना पड़ेगा और मास अपान वालिम बन जाता है तो होगे हाफ यहां भी रो आखो जाएगा अभर रेकिया नर्जी तो टिनों inbuatा चाशनर इनर्जी का संँ क्षे का सम्षा हमेशा कॉंस्ट्रिट हुब होता है hai यह ज्य हमारे पास पाइप है कौन है यहाँ यह लिक्विंटरी हमार रहा है जब यहां से निकलेगा तो उसकी velocity V2 है और cross section area A2 इस side का नाम X है और इस side का नाम Y यह height H1 है और यह height H2 ग्राउंड से straight height H1 और यह तो सबसे पहले हम लिखेंगे work done by work done by liquid entering I होता है कि E होता है entering from side X X side से इंटर करने वाले liquid द्वारा किया गया का work is equal to हमारी physics में जब दी आया है तो force into displacement आया है तो force is equal to pressure into area pressure into और into distance को हमने X1 कहेंगे और हमने कल बताया था कि एगर work done by the liquid entering from side X in one second एक सेकेंड में अगर time एक सेकेंड है time कितना है एक सेकेंड है तो तुमको पता जो इस्टेंस है वो वेरस्टी में तब्दीर हो जाएगी कैसे है वी जीकोल टू कि डिस्टेंस एक सेकेंड होगा तो तो मेरी किरस्टी होगी तब पीवन एवन और दीवन करेक्ट है क्या फिर आगी वर्क दन और वर्क दन और लिक्विट एक्जिटिंग एक्जिटिंग फ्रॉम साइड वाई इन वन सेकेंड इन एफ टू एक्स टू फाइनली बात करें तो पीटू एटू वीटू अपकाए कि नहीं दूसरी साइड देखें जो घुसेगा वो खुद करेगा और जो निकलेगा उसके उपर किया जाएगा जब घुस रहा होगा अब पीछे जब निकल रहा है अधोतीजय जी अधिकल कर लोग निकलरों यहां से निकलने वहां अदया ओए वार रहा होगा वह वा मैं उयुक्त आई यसलीकलर. यह लिए काम कर रहा है आपके निकलने पर इसके आउपर हो रहा हैं नेटवर्क नहीं नेटवर्क नहीं नेटवर्क कुल कार तो नेटवर्क हमेशा दोनों का डेफ्टेंस होगा पीवन वीवन एवन माइनस पीटू वीटू एटू या भीफार वाल्यूम है नेटवर्क निकलगे हैं कर राख में आपको एवन वीवन बराबर हमेशा एटू वीटू होता है लगाया भी होगा का अस तक ऐंटू वी वॉल्यूम में क्या अरे एडिया इंटू वेलस्टी माहस असपाण डेंस्टी माहस अच पान तो यह तक एटू वी तो जगए तो यह हो जाएगा पीवल माइनस पीटू कि नेटवर्क हो गया कि अब आप यह जो डेरिवेशन आप किसी नार्मल मास्टर से कराएगे ना धाई पेज में डेरिवेशन होता है अब परिच्छा के तैयार रखेगा आएगा जरूर एलेवन का एक्जाम देने जाएंगे नुबल का एक्टम तैयार बर्नावली के प्रमें लिखिए डराइब कीजिए डाई पेज में लिख जाएगा पांच नमबर पूदा अब फिक्स है और पेपर है अभी अभी तो यह डराइब करना है ना अभी सब एक स्टेप आया है नेटवर्क तक अब चेंज इन काइनेटिक एन इनक्रीज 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 इनक्रीज़ का इनक्रीज पता करना चाहता हूँ तो सबको पता यहां अफ्दार जदा हुई तो हाफ M V2 स्कोर माइनस हाफ M सिंकीज कानेटिक एनर्जीई करेंगे तो पक्रेश करेगी भारग मारव या सब्सक्राइब यंजी एस लिद से लिए जो रएंड हुए ये एच वमाइनज एम दी एच टू ये Conse उह कीजिएक उसका में इमनगी- Ash Oke यम जी H1- यम जी H2 यह एच तूझ यहां potential जादा होगी यहां कम होई होगी यहां kinetic कम थीया kinetic ज्यादा हूए होगी तो हम कहेंगे नेट इनर्जी क्या कहेंगे क्या वोलें हैं नेट इनर्जी तो नेट इनर्जी माने कानेटिक माइनस पोटेंशियल कानेटिक माइनस जे यहेела को करेंशिल चेक करते हैं पर नımızı कि सीने बाई कि वाहत है पूरी भरी है कि इन कोई छेड नहीं कर पाया इसमें ठीक से क्या कर दो कर दो कि नेट इनर्जी की बात करूंगा तो किती हो जाएगी जरा पताईएगा हाग M V2 स्कायर माइनस हाग M V1 स्कायर माइनस M D H1 प्लस M D H2 नहीं संदे इसमें से इसको गटाने जाएगे तो यह होई गया पूरा यह माइनस का और यह यह मेरी होगे नेट इनर्जी और वो क्या था नेट वर्क यह क्या था आप लोग स्कायर माइनस का नेट इनर्जी इकल टू नेट और हम सब M अपान रो P1 माइनस P2 यही था ना तुमारा वर इस इकल टू नेट इनर्जी कित्ती होगे यह तुमारी हाफ M V2 स्कायर माइनस हाफ M V1 स्कायर माइनस M G H1 प्लस M G H2 सारे M कामन लीजिए और पहुत प्यार से उड़ा दीए रो फो अधर भेश दीजिए थर्ट सीन को देखिए P1 माइनस P2 इस इकल टू हाफ रो V2 स्कायर माइनस हाफ रो V1 स्कायर माइनस रो G H1 ठीक है ना अब सारे 1 वाले एक विरादरी में 2 वाले एक विरादरी में विवण बराबर अगर P2 V2 अगर पीटू विटू हो तो यह लिख जाता है पी बराबर पांस्टेंट तो अगर यह पीवन है तो यहां टू है यहां वी टू है यहां यहां इसका मतलब साफ है इसको हम इस पॉर्मेट में लिखें तो पी प्लस हाफ रो वी स्कौर प्लस रो जी है चीजिए को तू इस तरह यह बादब हुए द्रोग की तीनों उर जाओं एक हां कायतन की तीनों उर जाओं का एक्ट है सम आसवार आर्जी सामा भगे ब ओल इनर्जी फशार प्रेसर एनर्जी कारिया है öजना अनुक्षिल इनर्जी आं पिट यूद्स विल्ट किसी भी पॉइंट पर तीनों इनर्जी पोटेशन नर्जी और प्रेसर इनर्जी का समय में सब्सक्राइब यह बर्लोडी की प्रमें तो वह राल देखें तो एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस्क्राइब यह बड़े मांक्स ते खिवरा में यह मतलब छोटा मोटा सब्सक्राइब आपके बड़ा माक्स से मिलेगा थि अभे शुर्थ बार बार भार बोलता हूँ तो सुनता कहा है क्या कंव सुनता है क्या बेक वीवन भीवन बराबर क्या लिखा जाता है तो इसको क्या लिभत अभी इंकल पर रहे जे बराबर आई-उमेगा वह और दो आ पर देखा था आई वन ओ मेगा बराबर आई टू बेगा टू आज गार जाद आज वाले का फोना आए ता क्या क्या करूं चापो इसको अब तो यह ना पूरा एक कमप्लीट है ए टू जे डिस्टेव हंड़ेट पर्चेंट इसके बाद बर्नॉली से बार निकलते तो आती टूर सोली थे रहां इसमें दो चीज़ और आती है परोजी से डिवाइट कर दें यह बर्नुली धरन जो है कि प्लस हार रोवी स्कवार रोजी यह बराबर अगर चॉस्टेंट है तो सभी को किसे डिवाइट करने के जरूत नहीं है तो इसको कहते हैं इसको युष से काट दोगे तो भचेगा वी सुक्राइर वाइट इसको कहते हैं एन और जो यह रोजी रोजी कटने कि वाल यह चमचाए इसे कहते हैं ग्रेमटी इसनल है सब्सक्राइब कर दें रोजी से तपी अपान रोजी को प्रेसर है इसको रूरोग कट जाएगा तो वी स्काइर बाइट टूजी आजएगा तुसको विलस्टी है और रोजी दोनों कट जाएगा तो यह यह बचेगा उसे कहते हैं ग्रेविटेशनल है निमेकल मिलेंगे आप क्यिकी मिलस्टी कि लोगता है कि मिलस्टी क्ता हो तो फी स्काइर भाइट तो जी वी शकर वेलोसीटी है वी वाइसकाटकाइट और क्यवक्री एच तो क्या होता है ग्रेविटीशनल हैडि इसके बाद आति है इसरो यह तार टार शरोली थोरुट का कि वर्णोली के बाद टार सवर हो लात ऑन 15 मोई खेळा करते हैंстав Take a lot खेल के थेओरं बढासे आप बनावली चाटऀ स होए आठाट में वि हकशन तांगा been a god Bryan 16 में यह तो घजल के खंश सब्सक्त त Very ताड़ सोली या इसमें कंचेप्ट है वेलोसिटी आफ इफलक्स वेलोसिटी आफ इफलक्स इफलक्स है जो निखा हो ठीक से मैं कभी बढ़ा लिए इसको जैसे क्या नुसला है कि बरतन में पाली बढ़ती है बश्पन में खुक के लें अंकी लेने लिद्बा लेने मग्गा लेने इसमें पाली साफ पूरा बढ़ दें थोड़ा खाली बरें कोई दिख कर दीए है टोटल हाइट कांद तक इसमें लिकुर्टी वरी ये और एक छेद करतेगे और एक छेद किया है वह समाले इस दिस्टेंज गया चेड निकलेगे इस निकलेगा जितना ऊपर रहेगा उत्ता तेज निकलेगा जिने लेबड़ डाउन होगा तो बयाश्टी डाउन हो गलुग पानी कितनी विलस्टी से निकलेगा This is the brush star जाएगा बताना है तो च्छी प्रों जा रहा है पैसर कित्ती विलस्टी से बताना है यहां कुछ नहीं काम करेगा वन्री ये बर्न भी तो बर्नमली की मदद से पी प्लस हाफ रो बी स्क्वाईर फ्लस रो जी ब्लस ले खो जब आपने पाणि भराक था है कंटेनर में और जैसे यहापने छेथ किया तो प्रेशर तो दोनों बार समानी हो छेथ करते समय हो छेथ करने से पहले दोनों समय प्रेशर क्या ₹ नहीं होगी जब चेद कर देंगे तब हो जाएगी जब छेद नहीं किया था तो आप हाइट पर थे जब छेद कर दिया है तो आपकी हाइट capital H minus H capital H minus capital H minus छेद करने से पहले छेद करने के बाद वही तो P1 तो P2 V1 तो V2 H1 तो तो P P तो नहीं गए यह खत्म ही हो गए है क्या बचा rho G H is equal to half rho V square rho G H minus rho G small H rho G यह capital H वाला उड़ गया इसको पकल की डर ले हो rho G H is equal to half rho V square rho खत्म what is the velocity सर्फ हमें यह पता चल जाए हमने छेद कहां किया है हमने छेद कितना भरा इस से भाण में जाए इस लेबल से जहां पर छेद किया है वहां से भरने वाली इस्टेंस टोटल कितनी है सब यह पता रहे हमको विलस्टी मिल जाएगे अब कि ती दूर जाके गिरेंगे तो यह मेरा किसके बराबर बचा कि यहां से यहां तक कि लिस्टेंस कित्ती बचा जब आप स्ट्रेप फेकते जाते तो डाउंडवर्ड से निच्चे आने वाली निच्टी क्या होती थी प्लस जी और यूटी प्लस आप गीटी स्वैर हाँ यहां से टाइम निकल गया किसके बराबर तू यह टाइम उठा किया इंप्लीमेंट कर देंगे वेलोस्टी किसके बराबर आई थी तू जी एश टाइम किसके बराबर आ गया दोनों रूट में हैं तो कित्ती डिस्टेंश तक जाएगा सीन यह हमें अपने आप पता चल जाएगा दोने साथ मर्ज करते हैं टू जी एच टू कैप्टल एच माइनस एच अपान में जी अपान में जी से जी खतम दो दोनी चार चार का वर्ग मूर दो अंडर रूट के अच्छ एच माइनस हैं अगा अगा है अगा है कि अगया क्या थे शुर्फीज पर पड़ेगा पानी ज्यादा और कम निकलने पर शेद बड़ा करद होगे तो ज्यादा पानी निकलेगा कि छोटा कर दो कि अगर होता तो इसकी रेडियस का एफिक्ट यहां आता कि नहीं आता कहीं आया कि इसकी वेलॉस्टी से डिपंड करती है इस साइप पर और मैक्सिमम रेंज कितनी होगी यह भी चेक कर सकते हो अगर आप चाहूं अधिक्तम कितनी दूर जाएगा सबसे रह होगा है जित्ती हाइट आपने भरिये सबसे ज्यादा दूर वही आएगा है तो कंशेप्ट है क्लियर है पानी बढ़ने किसी टंकी में यहां चुछेद कर दें पानी कित्ती रप्तार्स निकले रहे पता करना हो तो तो सीड़े बनलुनी कि थुरां प्लाइगा जब छेड नहीं किया हो तो फेले हैट पूरी है बात में हैट क्याप्टर एच मैनस उसी को एक लाइन में क्याल्पेट करें कित्ती धूर जाके गरेगा तो होजिंटल डिस्टेंस इगोल टू होजिंटल व्लास्टी इंटू टाइम पता लगाना पड़ेगा कितना डिस्टाइब्ड बात मिलने वाले हैं आपको दोनों कर फार्म लेपर देरों मिल जागा तो लाना नहीं मेरे पास टंकी बरी रहेगी केप्टर एस पता लगाने जुरुतर ही है क्याप्टर एस यहां पता रहेगा तो पता लग जाएगी और इसमार्यत से यह वेलस्टी दिएरों सवाल होग ढां कि इसके बाद एक भाइसा भॉर्ट्व। वोड़े वाई के नाप ब्रनाव्ली जोटे वाई क्यूम टर्स भॉली और सबसे चोटे वाई कहने परस और सोर पीचिंचalen सा उनकी तेरों में प्रईरी करनी करने का Susan ele ही था हमारा हमारा रहता है दो आपको तो तर्शोली के बादे मी बता रहे हैं अब कोई नहीं है यह मर गए लगे है फिर नमबर है हमारे पास टैन पोईंस तरोंट तेन पोईंस है को पास्षो निज़ने सब्सक्राइब टायब नहीं है यह द्रक्ट निखा गया है आगे जाकर कि आपको भीसी में दोने को मिलेगा प्यों मिलेगा और लोगी वालों को तो अभी नहीं मिलेगा प्यों करना इनी बाते खताम है हमें काम करना नीट की तयारी और नीट में सेलेक्शन नीट में सेलेक्शन अचले के नाम से सेलेक्शन हो इसनितर हमको कॉंसों नाम बनाने मी तो बना रहे हैं कि अउसे होता ही कि यह नाम बनाना है कि अभी दिन हमको है तुमने चाहिए तो इसथे आगास शुद वाले इसमें सिर्फ रेट आफ फ्लो रेट आफ फ्लो रेट आफ फ्लो इन ट्यूब इन ट्यूब अगर किसी पाइप से पानी बैर आया तो उसका रेट आफ फ्लो क्यों कह जाता है वह पाई पी इस दा प्रेसर जो अंदर प्रेसर होगा आज इस ट्यूब की रेडियस होगी एप यहां होगा ही इधा वह लिक्विट के वह विस्कॉस्टिक को पीश है और एल इ पाइप यार की पावर फूर अपान एटीटा एटीटा बसकता याद रखें और कोई बात में इस बात पास्चावली के बारे में और कुछ लिखा भी नहीं गया पास्चावली इस फार्म ना यह पास्चावली बड़ी अजीब होगरी इस पेलिंग पी ओ आई एस ई यू आई यू आई डबल या इनकी नाम हो कटिन कटिन होते हैं इस फॉर्मूला इस फॉर्मूला अगर किसी ट्यूब में किसी पाइप के अंदर से पानी बढ़ रहा है तो भीटा फ्लो आप बस यह थे तुमारे फाइनल कंचेप्ट जो फ्लो आफ लिक्विट समाप्त होता है यह जू संद्धी प्रेम अजलत कुझां जो आप स्ट्वन आयवकिर पाइक चैकेशिए चैकीट है वूहस्त फॉर्म कंचे।